आज हम दही मसाले वाली gobhi ki sabji बनाएँगे। गोभी के सीजन में गोभी का सब्जी तो हर घर में बनता है। gobhi ki sabji तो लोग कई तरह बनाते हैं, जैसे कि मसालेदार सब्जी, सूखी सब्जी, लेकिन आज हम दही मसाले वाले गोभी की चटपटी सब्जी बनाएँगे।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक फूल गोभी पानी से धोकर काट कर लिया है। हमने गोभी को इतने बड़े पीस में काटा है, लेकिन आप इसे जैसा चाहें छोटा बड़ा पीस काट सकते हैं। अब एक बड़े बर्तन में आधा कप दही डालेंगे। एकदम ताज़ा दही है, खट्टा नहीं है। अब इसी में नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। एक चम्मच अरारोट डालेंगे। इसकी जगह आप चाहें तो कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं। इसके बाद एक चम्मच बेसन डालेंगे। आधी छोटी चम्मच सब्जी मसाला डालेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब सारे चीज़ों को मिलाते हुए दही को अच्छे से फेंट लेते हैं, जिससे दही के थक्के न रहें। सारे चीज़ों को मिलाकर दही को हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब इसमें हम कटे हुए गोभी को डालकर मिलाएँगे। इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं, जिससे गोभी में दही कोट हो जाए। दही में हमने गोभी को अच्छे से मिला लिया है। अब इसको साइड में रख देते हैं। अब हम टमाटर का पेस्ट बनाएँगे। जार में डालेंगे तीन कटा हुआ टमाटर, एक बड़े चम्मच नारियल बुरादा डालेंगे। इसके बाद तीन सूखी लाल मिर्च डालेंगे। आप इसकी जगह हरी मिर्च डाल सकते हैं। इसके बाद थोड़े से कटे हुए अदरक और लहसुन डालेंगे। अब इसका हम पेस्ट बनाएँगे। सारे चीज़ों को पीस कर हमने पेस्ट बना लिया है। अब इसे हम उसी बर्तन में निकालेंगे जिसमें हमने टमाटर लिया था। जार में जो पेस्ट लगा है इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर निकाल लेते हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ। गोभी को हम फ्राई करेंगे तो कढ़ाई में तेल डालकर गरम कर लिया है। तेल अच्छे से गरम है। एक एक पीस गोभी उठाकर तेल में डाल देते हैं। गोभी को हम ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट तक फ्राई करेंगे। गरम तेल में डालेंगे, फिर एक मिनट तक फ्राई करके निकाल लेंगे। गोभी जल्दी से फ्राई हो जाते हैं, इसलिए ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब गोभी फ्राई हो गया है, इसको हम निकाल लेते हैं। फ्राई करने के बाद गोभी सुनहरे रंग में हो गया है। अब इसको हम साइड में रखेंगे। अब तेल में हम आलू डालकर फ्राई करेंगे। यहाँ पर हमने चार कटा हुआ कच्चा आलू लिया है, तो पूरे आलू को तेल में डालेंगे और सुनहरे रंग में होने तक फ्राई करेंगे। ये कच्चा आलू है तो इसे फ्राई करने में थोड़ा समय लगेगा। जब आलू अच्छे से फ्राई हो जाएगा तभी इसको हम निकालेंगे।
आलू सुनहरे रंग में फ्राई हो गया है, आप देख सकते हैं इसका कलर बदल गया है, ये ऊपर से एकदम क्रिस्पी हो गया है। अब आलू को हम निकाल लेते हैं। अब आलू को हम साइड में रखेंगे और सब्जी के लिए मसाले भुनेंगे। सब्जी हम सरसों के तेल में बना रहे हैं, तो इसमें हम दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालकर गर्म करेंगे। पहले तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेते हैं। तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है, तो इसमें दो हरी इलायची, दो लौंग, एक टुकड़ा दालचीनी डालेंगे। इसके बाद आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। इसको अच्छे से भून लेते हैं जिससे इसका फ्लेवर तेल में आ जाए। जीरा भूनने के बाद अब इसमें एक कटा हुआ प्याज डालकर भूनेंगे। प्याज को हम चलाते हुए हल्के सुनहरे रंग में होने तक भूनेंगे। प्याज भूनने के बाद अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर मिलाएंगे। इसके बाद टमाटर का पेस्ट डालेंगे। यहाँ पर हमने जो टमाटर का पेस्ट बनाया है, पूरे पेस्ट को कढ़ाई में डालेंगे। पेस्ट को मिला लेते हैं जिससे प्याज नीचे से जले ना। अब इसमें हम कुछ मसाले और डालेंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देते हैं, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे। सारे मसाले को हम अच्छे से मिला लेते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। जिस बर्तन में टमाटर का पेस्ट लिया था उसी बर्तन से थोड़ा सा पानी डाल देते हैं जिससे लगे पेस्ट भी छूट जाए। अब मसाले को हम बराबर चलाते हुए भूनेंगे। इसी में एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी डालकर मिलाएंगे। इससे सब्जी का फ्लेवर बहुत बढ़िया बनता है। मसाले को बराबर चलाते हुए भून लेते हैं। इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से अच्छी खुशबू ना आने लगे। और मसाला भूनने के बाद जब ये तेल छोड़ दे तो समझ लीजिए मसाला भुन गया है। जब मसाला अच्छे से भुना रहेगा तो सब्जी भी टेस्टी बनेगा। तो इसे हम मीडियम आंच पर बराबर चलाते हुए अच्छे से भून लेते हैं। आप देख सकते हैं मसाला भूनने के बाद कढ़ाई की तली छोड़ दिया है और इसमें तेल भी अलग हो गया है। अब ये मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम फ्राई किया हुआ गोभी और आलू डालकर मिलाएंगे। आलू गोभी को मसाले में अच्छे से मिला लेते हैं जिससे मसाला गोभी आलू में लिपट जाए। अब इसको बहुत ज़्यादा देर तक भूनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मसाला आलू गोभी सब पका हुआ है, केवल हम अच्छे से मिला लेते हैं। अब इसमें हम ग्रेवी के लिए दो कप पानी डालेंगे। आप अपने हिसाब से पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर पतला ग्रेवी चाहते हैं तो पानी और बढ़ा सकते हैं। पानी को अच्छे से सब्जी में मिला लेते हैं।
यहाँ पर हमने 100 ग्राम हरी मटर लिया है। इसको हमने पहले से उबाल कर लिया है, इसलिए इसे हम बाद में डालकर मिला रहे हैं। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अगर आप कच्चे हरी मटर लिए हैं तो उसे मसाले के साथ भून लें। अब सब्जी को हम ढककर पकाएंगे। कढ़ाई के ऊपर ढक्कन लगा देते हैं और इसको 10 मिनट तक पकने देते हैं। गैस को हल्का मीडियम रखेंगे। लगभग 10 मिनट बाद सब्जी को हम देख लेते हैं। अब ये सब्जी हमारी बनकर तैयार है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सब्जी बना है। सब्जी पकने के बाद ग्रेवी इसमें और गाढ़ा हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया डालकर मिलाएंगे और गैस को बंद करेंगे। ये दही मसाले वाली gobhi ki sabji बनकर तैयार है। अब सब्जी को हम सर्व करके दिखाते हैं। gobhi ki sabji तो बच्चे बड़े सभी पसंद करते हैं, खासकर जब गोभी का सीजन हो तो इसमें गोभी का सब्जी खाना सभी को बहुत अच्छा लगता है। अगर आप एक ही तरीके से gobhi ki sabji बनाते बनाते बोर हो गए हैं तो आप एक बार इस तरह से gobhi ki sabji बनाएं। ये सब्जी सभी को बहुत पसंद आएगा क्योंकि ये बहुत स्वादिष्ट सब्जी बना है। तो आप इस तरह से gobhi ki sabji बनाकर रोटी, चावल, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं।